नमस्कार दोस्तों, Pioneer Infotech यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। ये मेरा Beltron D E O set thirteen है। तो मैं आप सभी से निवेदन करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को मेरा शेयर करें, ठीक है। इससे आप सभी को बहुत सारा फ़ायदा होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कि आप बेल्ट्रॉन का तैयारी कर रहे हैं तो जितना भी मेरा बेल्ट्रॉन का वीडियो है तो आप एक क्या करेंगे कि एक न्यू रजिस्टर खरीद लेंगे और उसमें जितना भी मेरा शुरू से बेल्ट्रॉन का जो आप वीडियो देख रहे हैं तो उसका एक एक क्वेश्चन लिखेंगे और उसका आंसर लिखेंगे। विकल्प देने का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। विकल्प मैं इसलिए यहाँ आप लोग को बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग अगर मान लीजिए कि एग्ज़ाम में जाएंगे तो वहाँ विकल्प ही रहेगा, तो आपको हैबिट बना हुआ रहेगा, ठीक है। लेकिन आप सभी क्या करेंगे कि अपना कॉपी में, अपना रजिस्टर में क्वेश्चन लिखेंगे और जो यहाँ सही आंसर मैं बता रहा हूँ वो सिर्फ आंसर लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर twenty, one hundred twenty one number में क्वेश्चन क्या है, किसका उपयोग करके हम टेक्स्ट को मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन क्या है देखते हैं। फर्स्ट में है माउस, सेकंड में है सीपीयू, थर्ड में है keyboard और लास्ट ऑप्शन क्या है ए और सी, यानी वह का मतलब क्या होता है और होता है। तो ए और सी इसका सही आंसर है क्योंकि माउस और keyboard से ही हम लोग टेक्स्ट को मूव करा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन क्या है, Ms Word 2016 में जब टेक्स्ट का चयन किया जाता है तो स्वतः क्या दिखाई देता है। तो ऑप्शन क्या है, टास्क बार, उसके बाद है मेन टूल बार, उसके बाद है मेनली टूल बार और लास्ट ऑप्शन क्या है यहाँ पर स्टेटस बार। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, मेनली टूल बार, ठीक है। तो चलिए फिर से हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए यहाँ क्वेश्चन क्या है, डैश और डैश लोकप्रिय वर्ड प्रोसेसर है। क्या है, फर्स्ट में है नोटपैड, सेकंड में है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, उसके बाद क्या ऑप्शन है वर्डपैड और लास्ट ऑप्शन क्या है बी और सी दोनों, ठीक है, यानी बी और सी दोनों। नोट तो क्या है, बी में क्या है मेरा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और सी में क्या है वर्डपैड, दोनों मेरा क्या है लोकप्रिय वर्ड प्रोसेसर है। आइए हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यह नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इनमें से क्या इस्तेमाल कर आप डॉक्यूमेंट के मोड को पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में बदल सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ फर्स्ट ऑप्शन क्या है, हेडर और footer toolbar, second option क्या है प्रिंट लेआउट व्यू, उसके बाद ऑप्शन क्या है page setup dialog box, last option क्या है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स, ठीक है ना, क्योंकि हम लोग पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स से ही मोड को पोर्ट्रेट से लैंडस्केप कर सकते हैं, ठीक है।
तो चलिए आइए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, फैक्स अध्वनित या व्यावसायिक लेटर जैसे आम कार्य के, ठीक है, लिए डैश एक पहले से डिजाइन किया हुआ डॉक्यूमेंट है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या है, टेम्पलेट, सेकंड ऑप्शन क्या है, फाइल, उसके बाद क्या है, फॉर्म, उसके बाद लास्ट में क्या है, डेटाबेस। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा टेम्पलेट। जैसे मान लीजिए कि हम लोग जैसे नेट से डाउनलोड करते हैं कुछ भी रिज्यूम वगैरह जो कि बना बनाया हुआ रहता है, तो उसमें हम लोग चेंज करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, टेम्पलेट बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है, इनमें से कौन सी कुंजी समूह का प्रयोग वर्ड प्रोसेसर में टेक्स्ट को सबस्क्रिप्ट करने के लिए किया जाता है। तो देखते हैं यहाँ ऑप्शन क्या है, control plus shift plus equal, second option क्या है, control plus alt plus equal, third option क्या है, कंट्रोल प्लस इक्वल, और लास्ट में क्या है, अल्ट प्लस इक्वल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, कंट्रोल प्लस इक्वल से हम लोग क्या करते हैं, सबस्क्रिप्ट करते हैं, ठीक है ना। सबस्क्रिप्ट का मतलब क्या हो गया, जैसे मान लीजिए कि जल का जो फार्मूला होता है एच टू ओ, तो एच और टू जो रहता है वो नीचे में रहता है, उसी को हम लोग सबस्क्रिप्ट बोलते हैं, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर क्या है, सबस्क्रिप्ट, यानी टू जो नीचे में रहता है, ठीक है। तो आइए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं कहना चाहूँगा कि देखिए जैसे अभी ये क्वेश्चन मैंने बताया, तो ये जो सबस्क्रिप्ट ये सब क्या होता है, तो आप मेरा वर्ड का वीडियो देखिए, एम एस वर्ड का, ठीक है। तो वो सब में मैं ये सब सभी चीज़ को बताया हुआ हूँ कि क्या होता है सबस्क्रिप्ट, क्या होता है सुपरस्क्रिप्ट, ये सब टोटल उसमें मैं बताया हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं बार बार आपसे कहता हूँ कि मेरा वर्ड का भी देखिए, एम एस वर्ड का वीडियो, एक्सेल वगैरह का भी वीडियो देखिए। तो ये आपको अगर अच्छा से समझना है और तो मेरा एम एस वर्ड का वीडियो देखिए, ये सब क्वेश्चन का मैं सोल्यूशन उसमें दिया हुआ हूँ, ठीक है ना। एक एक ऑप्शन मैंने उसमें बताया है, ठीक है। तो चलिए आइए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन देखिए क्या है, आसानी से पढ़ने के लिए किसका उपयोग कर सूचना को हॉरिजॉन्टल से और वर्टिकल कॉलम में व्यवस्थित किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या है, सेल, सेकंड में है सीट, थर्ड में है बॉक्स और उसके बाद है टेबल। तो देखिए यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, टेबल हो जाएगा, ठीक है ना। तो आगे चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
देखिए क्वेश्चन क्या है, डॉक्यूमेंट को डिजाइन करने के लिए डैश विभिन्न प्रकार के विकल्प प्रदान करते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, सेकंड में है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, थर्ड में है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और लास्ट ऑप्शन क्या है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, Ms Word में टेक्स्ट डेटा या नंबर को किस ऑप्शन के द्वारा आरोही या अवरोही क्रम में जमाना या सजाना कहलाता है। तो ऑप्शन क्या है, सॉर्ट, सेकंड में है पेज, थर्ड में है फोटो और लास्ट ऑप्शन क्या है, बुकमार्क। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सॉर्ट। ठीक है ना। देखिए सॉर्ट क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि हम लोग वन फोर थ्री लिखें, ठीक है, वन फोर थ्री लिखें और सिलेक्ट करके उसको सॉर्ट पर असेंडिंग में क्लिक करेंगे तो वन फोर थ्री जैसे पहले था मेरा नंबर तो वो हो जाएगा वन थ्री फोर, उसी को सॉर्ट बोलते हैं, यानी सीरियल वाइज असेंडिंग में। ठीक है, और डिसेंडिंग में उसका अपोजिट हो जाएगा, जैसे वन फोर थ्री था तो फोर थ्री वन हो जाएगा डिसेंडिंग अगर करेंगे शॉर्ट में जाकर तो। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, शॉर्ट। ठीक है ना। ये सब भी अगर आप लोग ऑप्शन समझना चाहते हैं तो मेरा Ms Word का वीडियो ज़रूर देखें, उसमें मैं एक एक ऑप्शन बताया हूँ कि शॉर्ट क्या होता है, फिल्टर क्या होता है, टोटल चीज़ में मैंने बताया है। ठीक है, तो चलिए हम लोग अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है। ठीक है, तो लास्ट क्वेश्चन क्या है, Ms Word में किस ऑप्शन के द्वारा डॉक्यूमेंट को ऑटोमेटिक रूप से फॉर्मेट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या है, स्टाइल ऑप्शन, सेकंड में क्या है पैराग्राफ, उसके बाद है बुलेट नंबरिंग, लास्ट ऑप्शन क्या है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, स्टाइल ऑप्शन। ठीक है, तो मैं आशा करता हूँ कि मेरा सभी वीडियो आप सभी को अच्छा लग रहा होगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मेरा वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें। ठीक है, तो मैं आप सभी को धन्यवाद करता हूँ। ठीक है, आप मेरा वीडियो को अच्छा से देखें। ठीक है ना, तो मैं फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, धन्यवाद।